गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने question number one two three four समझा। अब हम इस नेक्स्ट वीडियो में फाइव सिक्स सेवन एट और डायग्राम्स करेंगे ओके
बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को समझेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने question number one two three four को समझा okay give two points of difference between stars and planet हमको मेन डिफरेंस बताने हैं कि स्टार्स और प्लैनेट्स में फर्क क्या होता है। The main difference between stars and planet is that first stars have high temperatures क्योंकि स्टार्स जो होते हैं उनका बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है कंपेयर टू प्लैनेट्स प्लैनेट्स के कंपैरिजन में because they radiate energy क्योंकि वो क्या करते हैं? एनर्जी को रेडिएट करते हैं। ओके तो इसकी वजह से क्या होता है? उनका टेम्परेचर हाई हो जाता है। It means stars are very bright object and produce heat and light simple तो इसका मतलब क्या होता है? स्टार जो होते हैं, बहुत ज़्यादा ब्राइट माने चमकीले होते हैं, जिनकी अपनी खुद की लाइट होती है और वो एनर्जी को रेडिएट करते हैं, जिसके कारण उनका टेम्परेचर हाई हो जाता है और वो हीट और लाइट भी प्रोड्यूस करते हैं। जैसा कि आपको सन पता है ना? सन हीट भी देता है, लाइट भी देता है है ना? ऐसी जो स्टार्स होते हैं, उनकी भी अपनी लाइट होती है। रात में वो चमकते हैं ना, उसका भी कारण होता है, क्योंकि जो स्टार्स होते हैं बेटा, वो सन से भी ज़्यादा दूर हैं। सन तो पृथ्वी के पास है, ठीक है? और स्टार्स सन से भी ज़्यादा दूर हैं। Planets do not generate their own energy. और जो प्लैनेट्स, जितने भी प्लैनेट्स हैं, मरकरी, वीनस, नेपच्यून, ये सब क्या होते हैं, इनकी अपनी खुद की कोई एनर्जी नहीं होती, कोई एनर्जी जनरेट नहीं करते। They reflect some of the radiation coming from their star. यानी ये क्या होते हैं, स्टार क्या, जैसे सूरज, ये सूरज की रोशनी के कारण चमकते हैं। यानी देखो, जैसे मैं आपको समझाती हूँ, जैसे आप एक कमरे में जाओ जिसमें अंधेरा है, उसमें टॉर्च लेके जब आप जाओगे, किसी ऑब्जेक्ट पे जब उस टॉर्च को डालोगे तो हमको वो ऑब्जेक्ट जो होती है फिर वो दिखाई देने लगती है। क्यों? क्योंकि होता क्या है कि जो टॉर्च की रोशनी होती है जब उस ऑब्जेक्ट पर पड़ती है तो उस ऑब्जेक्ट जो वो जो ऑब्जेक्ट होती है वो रिफ्लेक्ट होती है। रिफ्लेक्ट के कारण ही हमको वो चीज़ फिर दिखाई देने लगती है। ऐसी सन के साथ होता है। तो जो सन की सन जो होता है उसी के कारण, क्योंकि सन की तो अपनी खुद की रोशनी है, प्लैनेट्स की कोई अपनी रोशनी नहीं है, तो ये सन के कारण ही जो प्लैनेट्स होते हैं वो रिफ्लेक्ट होते हैं, जिसकी वजह से फिर वो दिखाई देते हैं। Okay, now second is stars are fixed at a place while planets move around the sun. ऐसा होता है, स्टार्स आर फिक्स्ड, और जो स्टार्स है ना उनका अपना एक फिक्स्ड प्लेयर फिक्स्ड है वो। वो राउंड नहीं करते, वो घूमते नहीं है। और जबकि प्लैनेट्स जो होते हैं, वो उसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ये तो आपको अच्छे से पता है, पहले भी मैंने आपको समझाया सोलर सिस्टम में। Give reasons. The moon has no light of its own yet it shine. Moon की देखो अपनी कोई लाइट नहीं होती है, फिर भी वो चमकता है, बिल्कुल सही। और ये बहुत आसान सा है, अभी मैंने आपको जस्ट बताया। Because it reflects the light coming from the sun. जो सन से लाइट आती है उसकी वजह से रिफ्लेक्ट होता है और वो चमकता है। जैसे मैंने अभी बताया था ना, कमरे का एग्जाम्पल देके आपको समझाया था, बिल्कुल वही चीज है। Now third is we can not see the stars during the day. The sun is a star that is nearest to the earth. जैसा कि हमको पता है कि सन जो है ये स्टार है, क्योंकि इसकी खुद की अपनी लाइट होती है, वो स्टार्स होते हैं, और ये सन जो है अर्थ के सबसे ज्यादा क्लोज है। During the day sun lights it's so bright that we can not see the light of the other star. और सन की अपनी खुद की लाइट इतनी ज्यादा ब्राइट है जिसके कारण स्टार्स भी चमकते हैं दिन में, लेकिन वो सन की रोशनी के कारण हमको नहीं दिखाई देते। Okay,
Now third is days and light are equal at the equator. Equator पर दिन और रात क्यों बराबर होती है? Because it does not tilt in relation to the sun's location. क्योंकि अगर हम देखें तो इक्वेटर से पृथ्वी नहीं घूमती, आपको अच्छे से पता है, पृथ्वी सूरज के चारों ओर अपनी एक्सिस पर घूमते हुए रोटेट करती है, है ना। तो इसकी वजह से इक्वेटर पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। ओके, डायग्राम्स हैं, इनको आप बना के देखिए, समझने की कोशिश करिए। Two imaginary lines on the earth, Tropic of Cancer जो कि आपको पता है नॉर्थन हेमिस्फीयर में होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो कहाँ होती है, साउथर्न हेमिस्फीयर में होती है। ओके,
सेकंड डायग्राम है आपका draw rotation the earth. Rotation क्या होता है? जब अर्थ अपनी ही एक्सिस पर रोटेट करती है, तो वो डायग्राम आपको बनाना है। इसके बाद solar system with eight planets, उसके बाद ड्रॉ करना है आपको नॉर्थ और साउथ पोल। ओके, जैसा कि मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आप लोगों को समझाया है, तो ये सभी डायग्राम्स आप लोग अपनी कॉपी में बनाइएगा।
Okay, now eighth question is what is satellite? Answer is each planet has different number of satellite revolving around it. आप समझे इसका क्या मतलब है? यानी जो प्लैनेट है, प्लैनेट जैसे यूरेनस है ना, नेपच्यून, मार्स, तो बच्चा पता है इन सबके भी सैटेलाइट होते हैं, ठीक है। मतलब जैसे ये प्लैनेट जो होते हैं वो सन की रोशनी से चमकते हैं, और जो सैटेलाइट होते हैं वो इनकी रोशनी से चमकते हैं, और जो इनके चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। जैसे हम, हम अर्थ के बारे में समझते हैं कि earth has only one natural satellite. जैसे अर्थ तो खुद एक प्लैनेट है, लेकिन अर्थ का भी अपना एक सैटेलाइट है, सैटेलाइट कौन सा है? नेचुरल सैटेलाइट मून। आपको पता है ना अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट कौन सा है? मून है। It revolves around the earth in 27.35 days. These satellites reflect the sunlight. जैसे कि ये अर्थ है ना, अर्थ का सैटेलाइट मैंने बताया मून है, ठीक है। मून जो होता है वो अर्थ के चारों ओर चक्कर लगाता है और ये कितना टाइम लेता है? 27.35। ओके, 27.35 डेज दी सैटेलाइट। और फिर ये जो सैटेलाइट होता है वो किससे रिफ्लेक्ट होता है? सनलाइट जो होती है, आपको पता है ना, सनलाइट के कारण ही तो रिफ्लेक्ट होके चांद हमको फिर रात में चमकता हुआ दिखाई देता है, है ना। ओके।